हेलो डियर स्टुडेंट्स वैलकम बैक तो दे ग्लास मैं हूँ अंबिगा सेंग आपके अपनी अकाउंट्स एजुकेटर स्वागत करते हूं आप सभी का माइगनेट ब्रेंट पर एक ऐसा चैनल जो आपको प्रोवाइट करता है हंड़ेट परसेंट फिरेंड क्वालिटी एजुकेशन यदि आप इंग्लिश मीडियम के स्टुडेंट्स हैं तो हम आपको कोर्स करते हैं और इसी के साथ अदर स्टेट बोड के कोर्स भी कवर करते हैं जैसे की डली बिहार यूपी एमपी रजिस्थान बोड और यदि आप को ई-books का benefit लेना है तो लेंक बढ़िया से आपको description box मिल जाएगी वहां जाकर चेक कर सकते हैं और आप इसका भी benefit ले सकते हैं बस करना क्या है वाले तो फटा-फट से magnet bins को subscribe कर दो क्योंकि एक ऐसा चैनल है जो आपको complete organized course provide कराता है free of cost में full explanation ncrt solutions practical questions mcqs most important questions and complete chapter vision everything we are providing you at no cost ओके तो बस फटा-फट से चैनल को subscribe कर दो बाइस चैनल से जुड़ने के लिए subscribe करना जरूरी है और दूसी चीज़ क्या करनी है आज की class जो हमारी होने इसको फटा-फट से लाइक कर दो शेयर कर दो ठीक है आई होप सभी ने लाइक शेयर कर दिया होगा तो फिर आजाओ आज की बढ़िया सी द्वागेदार class को स्टाइट करते काफी मज़ेदार interesting class होने वाले क्योंकि बहुत को सीखने वाल है मैंने आप से पिछली वाली class में क्या बोला था कि अगली वाली class मतलब जो आज की class है इसमें मैं आपको कुछ questions कराऊंगी कुछ practice कराऊंगी exercise के questions की तो पस आजाओ बही class में और सबसे important चीज बिना copy pen के कोई नहीं बैठेगा जो भी मेरी class देख रहा है copy pen लेके बैटो बहले नहीं भी solve करने का जादे फायदे में रहोगे तो बस आजा फटा-फट साय होब सभी ने अपनी copy निकाल ली होगी सभी ने अपने रिडी कर लिए होंगे और topic topic का नाम भी डाल ही दिया होगा क्योंकि पता है आज क्या पढ़ने वाले बाई देखो chapter 3 चल रहा है हमारा 12th class का यह तो आपको पता ही है और chapter का नाम क्या है change in profit sharing ratio among the existing partners होते हैं partnership firm के उनके बीच यदि profit का ratio profit sharing का ratio change हो रहा है तो भाई क्या सारी चीज़े होती है क्या हम adjustment करते कैसे account बनाते हैं वो सारी चीज़े इस particular chapter में हम discuss कर रहे हैं already कुछ topics हमारे हो चुके जैसे की sharing जो हमारा होता है जब एक firm में general reserve होता है general reserve पता ही ना पिछली class पर पढ़ाया था याद करो पिछली जो आपकी class थी उसमें पूरा आपको theory बताई थी पूरा concept बताया था क्या होता है general reserve क्या सारी चीज़े हम पिछली class में देख चुके हैं यदी नहीं देखी तो वो देखो क्योंकि आज directly मैं आपको question solve कराऊंगी है क्योंकि पिछली class में topic पढ़ा दिया concept बता दिये साही चीज़े आपको theory में समझा चुकी हूँ अब बस वही theory को questions में apply करेंगे आज class में ठीक है तो भाई देखो question solve करना है आज लेकिन यदि कल की class में कर दिये कल की theory नहीं पड़ी तो question आपको समझ में नहीं आएंगे इसलिए बहतर यह है कि पहले वह theory पढ़ लो वह concept पर लो फिर आप आज question आराम से solve करना ठीक है जो regular है students उनने तो कल की भी देखी होगी तो उनको दिक्कत आए reading of general reserve पता है ना चुले थोड़ा सा brief में आपको introduction दे देती हूं थोड़ा सा brief में बता देती हूं general reserve मतलब वह reserve यह यूं कहूं के profit का वह हिस्सा जो business emergency के लिए future में कोई urgent situation आ जाए हैना अब फ्यूचर तो कोई देखके नहीं आया ना कैसा रहेगा कैसा नहीं रहेगा भाई इसलिए company उस future की situation के लिए क्या करके रखती है थूड़ा सा profit का हिस्सा reserve में रखके चलती है ताकि future में कोई situation आए तो पैसों के दिक्कत ना पड़े जो reserve में पैसा पड़ा हुआ है उसकी help से क्या करे भाई उस situation से fight करे उस situation का सामना करे बास इतनी सी बात है तो वही जो profit का पैसा हम बचा के रखते हैं मतलब company उसी को बोलते ही क्या general reserve clear बस इतना ही है simple example मैंने दिया था जैसे की आपकी गाड़ी का petrol थोड़ा सा reserve में होता है ना सभी गाड़ी का थोड़ा सा पैट्रोल होता है वो reserve में होता है क्यों भाई कभी emergency में खताब हो गया तो क्या करोगे य है ना थोड़ा यादी petrol reserve में होगा थोड़ा दूर जाले जाओगे petrol pump तक तो at least पहुंची जाओगे और फिर अपना petrol भरवा लोगे हाना simple सी कहानी है तो बैस यह होता है general reserve तो आज finally question देखेंगे इसको हम कैसे करते हैं हमारी accounting में तो आजा पहला question लगा लेते हैं I hope सभी न general entry बता दी थी introduction दे दिया था कहा था ना कि एक रहेगा general reserve फिर आप करेगा workman compensation reserve फिर आप करेगा investment fluctuation वाला reserve और फिर एक deferred event expenditure भी है आपको जो लास्ट में पढ़ेंगे तो आज जो है वो general reserve से start करेंगे पहली वाली class जो है पतलब इस से related जो है पहला adjustment general reserve से start है questions देख लेते है इसका concept पिछली glass में cover हो चुका है तो भाई देख लेना ओके तो आज अब पहला question पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है नित्या एंड आनंदर partners in a firm sharing profit and loss equally दो पार्टनर है आपके एक firm है जिसमें दो पार्टनर है नित्या और आनंद और इनका जो profit sharing ratio है profit या loss को जो बाट रहे है equally बाट रहे है ना बराबर बराबर बाट रहे है ना कोई लड़ाई जगड़ा नहीं है कोई कम जाधा ratio नहीं भाई जो भी profit loss होगा दोनों बराबर में बाटेंगे आपस में फिर कह रहा है विदेफेक्ट फॉर सब्सक्राइब 2023 they decide to share future profit in the ratio of 3 to 2 अब उन्होंने बोला कि फ्यूचर में अब हम equally नहीं बाटेंगे अब हम 3 to 2 के रिश्यों में बाटेंगे मतला old हो गया और नहीं हो गया है ना यह कहानी हमको बताईए फिर काया on the date of change in the profit sharing ratio the profit and loss account had a credit balance of 150,000 अच्छा एक आपको credit balance दिया है profit and loss में credit balance दिया है क्या मतलब है credit side क्या होता है profit and loss बनाया होगा ना सभी ने इस तरीके का बनता है जब हम profit and loss बनाते हैं यह होता है debit यह होता है credit आपको बोला है कहां पर है balance credit balance दिया है हाँ ना क्या दिया है एक credit balance दिया है तो credit balance दिया है मतलग यह क्या दिया आपको 150 का profit दिया है ठीक है और आप से बोला है pass the necessary general entry for the distribution of the balance in the profit and loss account before the change in the profit sharing ratio तो profit sharing ratio change तो हो रहा है हमें मालूमें equal profit बाटने मतलब पहले बाट रहे थे equal अब वह त्रीस टूटू पे जा रहे है तो मैंने आपको क्या बताया था ना कि profit sharing ratio change करने से पहले जो भी profit भाई बाट दो जो भी लॉस है बाट दो general reserve तो बाट तो है ना यदि question में कुछ ऐसा specific नहीं दिया यदि दिया हो का तो भाई फिर question के मताबिती चलना पड़ेगा जैसा question बोलेगा वैसा करना पड़ेगा लेकिन अब देखो यहां पे है डिरिक्टी दिया है यहां तो आपके पास है लेकिन आप यह नहीं बॉला कि यह profit कि को करना क्या है आप इसको आगे लेके जाना चाहते हो यह सो कोई लोड़ वाले रेशों में ठीक है न्यूमें भी नहीं होगा सेखरीसिंग या गैणिंग इसा में भी ने नहीं होगा और रेशों में होता है ना हर चीज इस्ट्रीबूट पहले गाई लिखियो्च से чист normal बांने ूझे कितने का 150,000 का तो आपको बोला है इसको distribute करना है तो इसमें आप देखो sacrificing और gaining निकालने के तो जरुवती नहीं है क्योंकि हमें मालूम है हमें तो old में बाटना और old हमें मालूम है कितना equally है मतलब one is to one है कितना है one is to one इनका old ratio है हमें मालूम है तो बस यही प्रॉफिट को Hum क्या कर देंगे distribute कर देंगे तो भईकर देते हैं इसको हम यहीं पर solve कर सकते हैं यहीं पर solve कर देंगे देखो rü मैं आपको old ratio देके रखा है old ratio दिया है, one is to one मतलब दोनों रवर्के हकदार है दोनों का जो अश्यार मो बराबर रहे तो यदि में बात करूं ओधन की ठीक है एन जो एक पाथनर है यह जो eth vive the profit and loss account has a credit balance credit balance profit and loss में मतलब क्या है यह दोन को क्या करोगे आधा-दा बाट दो दोनों में 1 by 2 और टीज़ ठीजे इसका भी इतना ही हो जाएगा वन बाइटू है ला आधा-धा दोनों को बाइट दो कर दो भाई इसका अधा करेंगे तो कितना एगा बताईए दोनों का हाफ-फ करेंगे तो 75,000 हो जाएगा दोनों पार्टनर्स को मतलब 75,000 क्या होगा प्रॉफित अगर नोग अगर जएगी है ना लेकिन नीव रेशो को बदलने से पहले मतलब उल्ड से न्यू पर जाने से पहले जो भी पुरानी चीज़े हैं उनको पहले डिस्टिब्यूट कर लो ओल्ड रेशो में यही कहता यह वाला कॉंसेप्ट अब हमसे तो क्षिंट बस सिर्फ जन चला जाएगा credit में चला जाएगा ठीक है यहीं बताये था मैंने आपको तो यहां पे हम बाट क्या रहा है यह बाट रहे हैं प्रोफिट दिया है ना Profit and Loss Profit and Loss Account ठीक है तो यहां पर हम Profit को बाट रहे हैं तो मैंने बोला था यहां धी पार्टनर को दे रहे हो वो क्रेडिट में जाते हैं on the other end यदि कोई लॉस है अभी ये तो प्रॉफिट की बात हो गई ये तो पार्टनर को पैसा मिल रहा है लेकिन यदि कोई लॉस है कोई expense expense जैसे की deferred revenue expenditure है तो loss यह expense होता है तो यह credit में जाता है है ना प्रॉफिट में जाते हैं और लॉस और एक्सपेंडिचर ग्रेडिट में जाता है । अभी आगे करेंगे तो वहाँ पर में रही है वो करेंगे अब यहां पर profit मिल रहा है तो हम नुट कैसे कर देंगे profit and loss account debit करेंगे क्योंकि यह partner को मिल रहा है तो इसे debit करेंगे to korn-korn partner है भाई देख लो and or a ठीक है and capital account credit to a capital account clear ठीक है amount हमें पता ही है कितना था total profit कितना था देड़ लाग था मतलब 1,50,000 था इसमें से हमने दोनों को आदा-दा बाइट दिया मतलब 75,000 and 75,000 clear कोई दिक्कत कोई परिशानी ठीक है clear समझ गया बस यही था यह वाला सवाल इसमें बस आपको जो प्रेड़ी प्रॉफिट दिया है क्योंकि हमें मालूम है ओल्ड रेशो से न्यू की तरफ जा रहे हो तो पहले जो भी प्रॉफिट है रिजर्वे उसको पहले फिर अगला question करेंगे डन ठीक है समझ में आया easy question था बस entries का यहां पर वह ध्यान रखना की डैबिट में क्या जाना है clear जो चीज पार्टनर को मिल रही है बाट रहे हो partners को वह डैबिट में जाएगी और जिस पार्टनर को मिल रहा है वह क्रेडिट में जाएगा clear यदि लॉस होता लॉस होता तो क्या करते पार्टनर को डैबिट करते और लॉस को क्रेडिट करते ठीक अभी लॉस की कंडिशन आएगी तो मैं वह भी बताऊंगी डोंट फरी फिलाल यहां profit की कंडिशन थी clear अब लगा अगला question चलो आ जाओ second question लगा लेते हैं second question रीट कर लेते हैं दो तरीके से दो कंडिशन दिया है इसको पढ़ लेते हैं क्या बोल रहा है कहानी old ratio भी दिया है new भी दिया है और कहा है कि यह लोग old से new की तरफ जा रहे हैं और इनके balance sheet में जनरल रिजर्व दिया है in the case of the following alternative cases आपको general entry pass करनी है हमको पता है जैसी entry में लास्ट क्वेशन में कीती वैसे ही होगी बस वहाँ पर प्रॉफिट था यहां पर जनरल रिजर्व इतना ही फारक है बाकि सेम है वहाँ वो प्रॉफिट बटा था यहां जनरल रिजर्व बट रहा है बस इतना difference है ठीक ह अब देखो दो condition क्या दी है when general reserve is not to be shown in the new balance sheet जब आपको general reserve नई balance sheet में नहीं दिखाना मतलब आपको पहले इसको हटाना है जब नई balance sheet बनेगे तो आपको continue नहीं करना है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि partner आप जो अपनी नई balance sheet बनाएंगे उसमें general reserve नहीं रखना चाहते तो वह कब नहीं रखेगा जब आपको रखना ही नहीं नहीं दिखाना पड़ेगा तो यहां पर पहला point वहीं बोल रहा है कि जब general reserve को वो लोग नई balance sheet में दिखाना नहीं चाहते न्यू balance sheet में उसको नहीं शो करना चाहते तो कब नहीं शो होगा जब बट जाएगा यदि general reserve सभी partner में बढ़ गया तो general reserve भी खतम और जब general reserve खतम हो गया तो balance sheet में भी नहीं आ जाएगा जब वो खतम हो जाएगा तो नहीं balance sheet में जाए गई नहीं clear यह है पहला फंडा दूसरा case आप से कह रहा है when general reserve is to be shown in the new balance sheet अभी उल्टा बिल्कुल उल्टी कहानी बोल रहा है क्या बोल रहा है कि general reserve को हमें नई balance sheet में दिखाना है हमें लेके जाना है नहीं balance sheet में त तक तो इसके लिए क्या है मतलब थोड़ा general reserve रखना पड़ेगा तो मतलब partner को बाटना तो है तो अब इस वाले case में इस वाली condition में क्या होगा आप calculate करोगे sacrificing or gaining calculate करोगे और जो sacrificing or gaining का ratio आएगा उस ratio में बाटोगे और फिर जो बचेगा उसको अपनी balance sheet में क्या करोगे अगल आपसे पहला काम जो हमारा first case है इसकी entry कर सकते है हम क्योंकि पहला case आपसे कुछ नहीं बोल रहा है यहीं बोल रहा है कि हमें balance sheet में लेके नहीं जाना क्योंकि हमें पता है ना जब हम पुराने ratio से नई ratio के और जाते तो changes करते हैं तो इन्होंने भाई change किया इन्होंने कहा कि general reserve हमें नहीं balance sheet में नहीं ले जाना तो simple बाते नहीं ले जाना तो माट दो सभी partner को बाट दो तो इसकी entry कैसे हो जाएगी चलो इसकी entry कर लेते हैं इसकी entry मैंने बताई है क्या हो जाएगी general reserve general reserve account debit होगा two कितने partners हैं दो है ना दो partners दिये हैं आपको अमर और अकबर तो दोनों के capital account में general reserve transfer हो जाएगा ठीक है तू अमर्स capital account तू अकबर capital account clear ठीक है अब होगा कितना distribute यह देखो amount कितना distribute होगा देखो टोटल साथ हजार का general reserve है और मैंने क्या बोला old ratio में distribute होगा old ratio है two is to one तो कर दो साथ हजार को यहीं पर कर लेते हैं साथ हजार को आपको पहले बाटना है किसमें two by three में और दूसरे partner के लिए आपको क्या करना है साथ हजार को one by three में बाटना है ठीक है कर दो भाइस का calculation ठीके टेबल से हो जाएगा ठीवन इस त्री त्री टूसरे शेक्स और टू टूसर पोर तो यह कितना हो जाएगा आपका 40,000 हो जाएगा ठीक है और यह कितना हो जाएगा थीए फीरिय्यू सेल से यह हो जाएगा घ्याट इया पूरा बाट दिया चाथा और पूरा वाले को दूसरे वाले को 20,000 मिल गया ठीक है नरेशन आप लिख सकते हो क्या कि जनरल रिजर्व हमने डिस्टिब्यूट किया ओल्ड रेशो में ठीक है यह हो गई आपकी पहली एंट्री राइट कोई दिक्कत कोई परिशानी यह हो गई पहली एंट्री अब दूसरी एंट्र हमें टीक है बिल्कुल आप नई बैलेंटशीट में लेके जाओ लेकिन उतना ही ले जाओगे जितना बचेगा कौन सा बचेगा जब आप जो सेक्रिफ इफाइजिंग और गेट्र पार्ट्र को जो जरिए डिस्टिबिूट कर दोगे उसके बाद जो बचेगा वो जाएग किसा निकालने के लिए क्या करना पड़ता है आपको पते यह वाहिऊ देखो दो पार्टनर है यह अमर और यह अकबर आपको मालू में क्या करना है old minus new करना है हना old कितना दिया है टू by one था न two to one था ठीक है old इंका 2-1 था और new कितना है इनका 3 is to 2 यह देखो यह दिया 3 is to 2 इनका new है तो लिख लेता है इसको 3 is to 2 चलो यह old यह new आपको old minus new करना है ठीक है तो कर दो old minus new कर देंगे तो कितना है वो 2 by 3 minus वो कितना हो जाएगा 3 by 5 और next वाले partner का हो जाएगा 1 by 3 minus 2 by 5 इसको solve कर दो इसको बस solve कर दो कि तो आप कहा जाएगा तो चलो इसका LC हम ले लेते हैं इसका LC हम लेंगे तो कितना हैगा 3 5 जा 15 3 के टेबल में 15 5 times में आता है और 5 2 जा 10 minus 5 के टेबल में 15 3 times में आता है और 3 3 जा 9 तो यह कितना हो गया 1 by 15 फिर इसका कितना हो जाएगा इसका LC हम लेंगे पंदरा 3 के टेबल में 15 5 times और 5 1 जा 5 minus 5 के टेबल में 15 3 times और 3 2 जा 6 तो यह कितना आ गया यह भी 1 by 15 आया लेकिन 6 बड़ा नमबर है 6 में माइनस लगा तो यहां भी माइनस लगेगा अब आपको समझ में आ गया है सेक्रिफाइजिंग पार्टनर होता है क्रेडिट साइट पर रिकॉर्ड होता है यह हमने पड़ा है इनिशल यह सब चीज़ें देख चुके हैं अब हमको क्या करना है जो रिजर्व है उसको आप बाटेंगे यह वाले रेशो में यह जो रेशो आया है ना इस रेशो में अब हम उस पर्टिकुलर रिजर्व को बाटेंगे और फिर जो बचेगा जो बचेगा वो आपका बैलन शीट में आप अगले साल ट्रांसफर कर सकते है राइट तो अब देखलो कितना है जनरल रिजर्व साथ हजार है साथ हजार है पहले वाले का अमर का ठीक है तो साथ का आपको इस रेशो में करना है that is 1 by 15 और सिमिलरली जो आपका अकबर है इसका भी यही होगा 60,000 का 1 by 15 ठीक है अब आप इसको calculate कर लो बढ़िया से आपका अंसर आ जाएगा राइट कितना आएगा दोनों का सेमी आएगा that is इसको करोगे तो four times ठीक है 4000 ठीक है 15 बने 15 पो ठीक है four हो जाएगा यह आपको 4000 अब यह हो गया General Reserve में क्या कि यह 4000 इसको मिलेगा General Reserve का जो 60000 में से 4 इसको मिलेगा फोर इसको मिलेगा और जो बचेगा वो कहां जाएगा आपकी बैलेंस शीट में जाएगा ठीक है जो बचेगा वो कहां पर जाएगा वो बैलेंस शीट में जाएगा समझ गए 60,000 में से 4,000 इसको मिल जाएगा, 4,000 इसको मिल जाएगा, जन्रल रेजर्व का, और जो भी बचेगा, है ना, बचेगा क्योंकि टोटल कितार रहे, थाट बिचाओं माइनस करदोगे, तो जितना आमाउंट आपका बच रहे है, वो कहा जाएगा balance sheet में चला जाएगा चीक है तो अब इसकी entry कैसे होती है इसके entry कैसे करेंगे इसके entry देख लो मैंने क्या बताया कि जो partner का क्या आया है gaining आया है वो debit सही जाता है इसका gaining आया है तो यह कौन सा है अकबर है तो इसके entry हो जाएगी अकबर capital account debit to amar capital account amar capital account amount कितने आएंगे भाई amount तो वही आएगा 4000 और 4000 ठीक है amount लिख देते हैं 4000 और 4000 clear कोई दिक्कत कोई परिशानी simple है ना simple question है बस आपको पता होना चाहिए कि general reserve का treatment कैसे होगा right और इसमें आप narration भी लिख सकते कि हमने क्या क्या general reserve को distribute कर दिया clear कोई दिक्कत कोई परिशानी ठीक है बस इतना ही question था इतना ही question था ठीक है आब इसका एक एक करके पहले screen अच्छा यह वाला समझ में है ना यहां पर हमने किया क्या कि भाई हमें old ratio भी पता था देखो यह old था यह new था है ना यह old था यह new था दोनों को minus करके हमने sacrificing या gaining find कर लिया अब हमें पता है क्योंकि इन्होंने question में बोलाई कि वह general reserve को continue रखना चाहते है मैंने कहा था ना जब भी reserve से related question आते हैं तो यह तो वह question में आपको कुछ देके रखेंगे कि यह लोग continue रखना चाहते हैं यह distribute करना चाहते हैं यह कुछ भी नहीं दिया ना तो पूरा बाट दो हैना कुछ नहीं दिया question में तो पूरा रिजर्व जितना भी है पूरा सभी partners में बाट दो old ratio में पहली चीज और दूसरी चीज क्या यदि क्वेशन में कुछ देके रखा है कि इसको continue करना है यह इसको बालन शीट में लेके जाना यह इसको यह इस रिजर्व को किसी दूसरे रिजर्व में transfer करना है तो फिर question के अनुसार चलेंगे और फिर जो रेशो रहेगा वो गेनिंग और sacrifice में बटेगा clear अब जो भी इसमें जैसे second condition में बोला था कि इनको reserve को balance sheet में continue रखना है हमने क्या किया reserve को पहले gaining और sacrifice ratio में partner में distribute कर दिया right और जो भी बचेगा वह यह लोग balance sheet में कर लेंगे ठीक वह हमें नहीं करना balance sheet वाला का हमें नहीं करना वह यह लोग partner कर लेंगे ठीक है हमारा यह सिर्फ इतना काम था हमको general entry बतानी थी clear अब आप इसका screenshot ले लो फटा-फट से कहां से शुरू किया पहले यह entry थी हमने first वाले case की इसका ले लो done ठीक है फिर यह second case ठीक है यहाँ पर में लिख देती हूँ यह हमारा second case है चलो इसका screenshot ले लो done ठीक है हो गया सभी का समझ में आ गया question simple था अब अगला वाला question देखें उससे पहले फटावट से पहले like share कर दो पहले सभी को like share करना है उसके बाद फिर हम देखेंगे next question ठीक है question number two तो हो चुका है इसका भी लेना है तो भाई इसका भी ले लो ख्यार यह तो easy पर ले लो if you want ठीक है done चलो तो यह हमारा second question हो गया हो गया अब पहले like share कर दो फटाफट से दो यहने टाइक पर सारे question देखेंगे चलो इसको रीड कर लो डालो copy में आपका question number three इसको रीड करते है और फिर साथ में solve करेंगे चलो question बोल रहा है question कहता है x y z are sharing profit and loss in the ratio of five is to three is to two team partner है old ratio इनका यह है फिर बोला है they decide to share future profit and loss in the ratio of three is to sorry two is to three is to five old है new b d i dono d i a henna पहले यह था अब यह सोच रहे इस ratio में करेंगे now with effect on first travel ठीक है they also decide to record the effect of the following accumulated profits loss and reserves without affecting their book values by passing a single entry ठीक है आपको कुछ information देके रखी है हर चीज दिया है जैसे कि general reserve दिया है book value मतलब इनका amount दिया है general reserve इनका 6000 का है profit and loss credit side इसका मतलब यह इनका profit credit side पर जो profit and loss यदि दिया है तो मतलब यह profit है और debit side पर होता मतलब loss है या दर्खनाश चीज़को question में कई बार आपको यह नहीं बोलेंगे कि यह profit है यह loss है आपको credit debit देके रहेंगे तो credit side अगर दिया है तो मतलब profit है debit side बोला है तो लॉस है समझ जाना बुद्धी लगा ले ना ठीक है फिर advertisement suspense मतलब advertisement का expenditure खर्चा देके रखा है 12,000 का आप से बोला है pass and adjustment entry आपको एक adjustment entry करने है तो question में कहा भी है passing a single entry एक entry करके काम खतम करना है इनका पूरा सिर्फ एक entry करनी है और बोला क्या है पहले question को समझो question में देखो old ratio दिया है new ratio भी दिया है ठीक है फिर आप से बोला है कि इनका कुछ profit है accumulated profit है इनका कुछ यह हमने देख लिया कुछ loss है इनका ठीक है कुछ reserve यह सारी चीज़े हैं इनकी already firm में चीज़े हैं अब यह लोग क्या करने है old ratio से new ratio की तरफ आ रहे हैं है रेशो को उसको पूरा distribute नहीं करना चाहरे तो भाई हम भी इसको फिर सभी में बाट नहीं सकते यदि इन्होंने कुछ भी नहीं का होता तो हम क्या करते हैं सभी चीजों को बाट देते सबी चीजों को बाट देते old ratio में परंतु यह ऐसा नहीं चाहते यह क्या बोल रहे हैं कि यह जो भी चीज़े हैं इनको यह कुछ भी effect नहीं करना चाहते हैं विदाओट और चाहते हैं तो बाट देंगे कुछ बचे गई है और बचे गई नहीं है इसलिए हमें क्या करना है इसको पूरा नहीं बाटेंगे अब जितना भी आएगा जो भी आशर आएगा इसको क्या करेंगे sacrificing ratio या फिर gaining ratio में distribute करेंगे ठीक है तो question तो हमें समझ में आ गया तो अब सबसे पहला काम क्या रहेगा भाई इनका sacrificing ratio और gaining ratio निकालना पड़ेगा क्योंकि old ratio में तो तब बाटते हैं जब सब कुछ बाटना है आपको कुछ रखना ही नहीं है सब कुछ बाटना है तो old में बाटके बाद खतम हो जाती है यह सब कुछ बाट दो कुछ बचे गई नहीं old में बाट दो परंतु इन्होंने साफ बोला है कि हमें इन चीजों को अफेक्ट नहीं करना यह सब चीज आमें रखनी है कंटीनियू रखना है यह लिखा ना वहीं लिखा ना देखो कि प्रॉफिट लॉस रिजर्व जो भी है विदाउट अफेक्टिंग यह बुक वेल्यू बाटके खेल खतम कर देते परंतु नहीं बॉक्स में को लेकर जाना है बॉक्स में इनको आगे बी रिकॉर्ड बात हुआ है बालन शीट में भी आगे ले जाना बात से मिला रहें बुक वैल्यू में बात को कहने का बस यह बात एक ही कह रहे है बस इदर घुमा फिरा के तीन-चार तरीके से बोलते तो आप इसको ब होती तो पिछले question में क्या किया था जबन का थे जनेरी रिज़र्फ को डेरण मेंotto रखना चाहते हैं तो हमने क्या किया था देखो दो थे पहले था था कि जनडर्व को नहीं रखना लगा से बाप था कि आप में यह कि 형ने रिजर्व को गोर बात की तmost को बोला कि आप बैलेंस जीट में पहले क्या किया उस zitten में इस सेけれफाज गेंग लिशों से treatment यहांबी करेंगे यह जो भी चीजेंहें इनका balance निकालेंगे इनका जो बैलन्स आएगा उसको सेक्रिफाइजिंग और गेनिंग जो भी रेशो अभी निकालेंगे उस रेशो में पहले उसको डिस्टिब्यूट करेंगे और जो भी बचा कुछा रहेगा फिर वो लोग बैलन्स शीट में या जो भी बुक्स में केकрок करना stitches हैं मैं करके लिखाती हूं कैसे करना है आओ देखो समझ हो तो सबसे पहला काम इनका टोटैलींग करो मतलब इनका बैलेंस निकालो बैलेंस कैसे निकलता यहीं पर बता देए हूं साइड में हैना यहीं पर बता देती हो बैलेंस निकालने के देख़् lock आपको general reserve दिया है profit and loss भी दिया है और क्या दिया है advertisement suspense मतलब expense है ना advertisement suspense का क्या मतलब है कि advertisement करने के लिए company का इतना खर्चा लग रहा है general reserve मतलब 6000 जो इसने बचा के रखा है profit and loss में credit side मतलब इनका profit है ठीक है यह दोनों तो इनके profit और reserve का apart हो गए फिर advertisement suspense मतलब advertisement करने के लिए जो खर्चा है जिसके लिए हमने reserve में रखा हुआ है पैसा वह 12,000 है तो अब इसका balancing कैसे करेंगे balancing करने के लिए कुछ नहीं सबसे पहले जो reserve दिया है short मैं बताती हूं जो आपको general reserve दिया है इसको लो कितना है 6000 ठीक है madam यह हो गया 6000 प्लस profit भी प्लस होगा profit दिया है कितने का दिया है 24,000 का इस profit को भी add कर दो दोनों को add करो कितना हो रहा है यह चे और चार्जिरो 30,000 है ना यह कितना हो गया आपका 30,000 हो गया अब एक तरीके का खर्चा भी यह तो हमने क्या किया था add मैं यहाँ पर लिख अरे बाबा मिट जाओ ठीक है यह हमने add किया था अब हमें माइनस करना है क्या अच्छा मैंने यहाँ पर माइनस लिखा हुआ था ठीक है यह प्लस किया अब हमें यहाँ पर माइनस क्या करना है एडवर्टेश्मेंट वाला सस्पेंस मतलब जो भी अमांट अपका एडवर्टेश्मेंट एक्स्पेंडिचर के लिए रखाया है डेट इस बारह हजार बारह हजार कर दो माइनस आपका बैलन्स आ जाएगा कितना रहा है माइनस करो भाई 30,000 में से यदि बारह हजार माइ माइनस कर दिया 18,000 अब इस 18,000 को इनके सेक्रिफाइजिंग और गेनिंग रेशों के पहले डिस्टिब्यूट करके जनरल एंट्री करेंगे और फिर जो अमांट रहेगा वो इसका बचेगा ठीक है अब दो कैसे होगा लिसन यहां पर देखो तो सबसे पहले तो भाई इनक है है ना कितना दिया है जरह मुझे बता दो कोई 532,235 ओके 532,532,235 क्या मैंने सही लिखा क्या मैंने सही लिखा ठीक है अब आपको भी मालम है बहुत अच्छे से कि हमें क्या करना होता है old minus new करना पड़ता है तो हमारा sacrificing gaining समनिकल के आ जाता है तो देखो पहला partner कौन है पहला partner है x दूसरा y तीसरा z तो लिख दो यहां पर बढ़िया से x y z old minus new हमें करना है तो कर दो old कितना हो गया इसका 5 divided by total कितना है यह 10 है ना minus new कितना हो गया इसका 2 by यह भी 10 है इसको solve कर लो फिर जो y है y का कितना है 3 by 10 है 3 by 10 minus 3 by 10 है ना देखो पुराना भी 3 था 3 तो यह तो देखके ही समझ आ गया ना अब इतना तो आप लोग वह हो गये expert हो गये कि देखके बता दो कि इसका 5 से 2 हो रहा ह इसका 2 से 5 हो रहा है लेकिन इसका 3 से 3 ही है मतलब no sacrifice no gain 3 से पहले भी 3 था अभी भी 3 है कोई sacrifice नहीं किया कोई gain नहीं किया जहां था यह वहीं है परन्तु फिर भी हम इसको show कर देंगे हम अच्छे से पूरी चीज लिखेंगे ताकि हमें पूरे number मिले exam में है ना तो यह है कि calcium 10 अब इसको कैसे करेंगे देखो 10 में 10 वन टाइम श्माता है और 155 माइनस यह भी 10 में 1 और 122 इसको नॉर्मल भी यदि माइनस करोगे तो भी वही आएगा पर ठीक है मैं आपको पूरी पूरी प्रक्रिया बताऊंगी ताकि आप अराम से सीख सको ठीक है calculation करना तो बस इस कितना हो जाएगा झाल सथी थे तहुछ टैन हो जाएगा इसका तो जीरो है और इसका इसका कितना आजाएगा देखो Sko Kita यदि solve करेंगे तो इसका माइनस में आएगा इसका आजाएगा माइनस में आजाएगा माइनस 3 by 10 कोई दिकत कोई परिशानी ठीक है यह इस तरीके से हमारा अंसर आजाएगा इसको भी जाओ तो डिरिक्ट्री लिख लो क्योंकि हमें मालूम ही है कि वह टैन का 10 करेंगे तो इसका भी वर आएगा और फाइव में से तो तो तरी आएगा चलो इस तरीके से अंसर आ गए अब हमें बहुत अच्छे से पता है मैंने आपको बहुत अच्छे से चीज बताइए जिसका माइनस में आया मतलब वो गेनिंग पार्टनर रहे गेनिंग रेशो आया उसका और टैबिट साइट पे जाता है जिसका जीरो आया मतलब नो गेन नो सेकरिफाइज कुछ नहीं आप जहांते आप वहीं हो जिसका प्लस में वो सेकरिफाइजिंग और वो क्रेडिट साइट में जाता है यह चीजे आपको मालूम है आ गये इनके रेशो आगये कितने आया कर दो उस बैलन्स को इस रेशो में डिस्ट्रिब्यूट कर दो तो यहीं पर साइड में कर लेते हैं ठीके ना यहीं पर बाजू में कर लेते मस्त तरीके से यहां पर आ जाओ तो कैसे करना है अठारा हजार इसी पार्टनर का यदि मैं देखूं तो अठारा हजार का वो जो करो 0-0 cancel हो जाएगा और 3 से इसका multiply कर दो तो दोनों का amount same आएगा कितना आएगा बता दो 3 से आप इसको multiply करोगे तो कितना आ रहा है बताइए कितना आ जाएगा 5400 ठीक है 5400 आ जाएगा आपका दोनों का 5400 and 5400 तो अब इसकी general entry कर लोगे न असानी से यह जाएगा डेबिट में कौन है यह जाएड जाएगा डेबिट में जाएड अकाउंट जाएड कापिटल अकाउंट डेबिट टू X capital अकाउंट ठीक है कोई दिक्कत कोई परिशान नहीं यह entry होगी कर लेते हैं यहीं मैं अकाउंट अमाउंट हमने निकाल ही लिया कितना कितना अमाउंट आया है 54,000 सारी 5400 and 5400 clear कोई दिक्कत कोई परिशानी यह हो गई क्या हमारी entry ठीक है इसको मैं ऐसे कर देती हूं so that आपको बढ़िया से दिख जाए clear यह हो गई entry ठीक है समझ में आया simple question था बस करना क्या था कुछ भी नहीं इनका पहले balance निकालना था दोनों profit और reserve को plus करके जो advertisement का खर्चा है suspense में है वो 8,000 मतलब sorry वो 12,000 minus क्या तो 8,000 हमारा balance आ गया अब यह जो particular balance है आपका इस वाले balance पे हमने क्या किया पहले तो हमने old minus new करके sacrificing और gaining निकाल लिया क्योंकि वो जो balance है जब वो balance बढ़ता है तो sacrificing और gaining में बढ़ता है तो हमने वही कर दिया वह जो निकाला था balance उसको इसमें बाट दिया ठीक है अब देखो दोनों को add करेंगे जो भी आपका रहेगा दोनों को add करोगे फिर जब आप उसमें ठीक है तो आपका ठाराजार पूरा distribute भी नहीं हुआ पूरा खतम भी नहीं हुआ उसका थोड़ा सा amount बस हुआ बागी का बचा हुआ आप अपने books of accounts में record कर सकते क्लियर adjustment समझ में आ गए कैसे करते हैं सारी चीजी क्लियर हुई entry वगरा समझ में आ गई ठीक है यह तो सिंपल है जो gaining में आता है इसको आप debit side कर दो जो sacrificing हुआ उसको credit कर दो entry तो simple होगी ठीक है समझ आ गया तो चलो आप इसका screenshot ले लो यहां से ले लो पहले calculation important है क्योंकि यह ठीक है डन अब इसके बात जो हमने solve किया है यहां से इसके screenshot ले लो फट अफट done clear question समझ में आया करने में मजा आया right कोई भी दिक्कत परिशानी है कहीं में कोई भी confusion ने तो भाई comment में पूछ लेना है मैं आपका बिल्कुल जो भी doubt रहेगा उसको solve कर दूंग आया होग लेकिन doubt होना नहीं चाहिए क्योंकि simple question है मैंने हर चीज बता दी कि कौन सा calculation कैसे हुआ right और यह भी बता दिया कि यह जो अठारा हजारेस में से यह इन दोनों को माइनस करोगे फिर वो जो अमाउंट क्योंकि इन दोनों को क्यों माइनस करने क्योंकि यह तो चला गया यह तो गया ठीक है 54 उसमें से तो चला गया एक ने दिया एक ने लिया एक का गेनिंग एका सेक्रिफाइजिंग फिर जो अमाउंट बचेगा वो कहां जाएगा अपने इनके जो कंटीनियू रहेंगी बुक्स ऑफ अकाउंट जो भी बैलेंस शीट है वहाँ पर वो अमाउंट ट्रांसफर हो जाएगा क्लियर कोई दिकत परिश्वा नी क्योंकि इन्होंने क्वेश्चन में यही बोला था कि यह क्या करना चाहते विदाउट अफेक्टिंग दियर बुक्स इन सभी चीजों को रखना चाहते तो एक सिंगल एंट्री मांगी थी तो हमने एक सिंगल एंट्री कर दी एक अकेली क्यों और उसी कोंसेट की अच्छे जी क्लियारिटी हो जाए उसके लिए आज हमने कुछ कुछ क्वेश्चन किये हैं आपका होमवक्थ यह है कि इन क्वेश्चन को दुबारा से एक बार रिवाइस कर लेना फिर कुछ और नए क्वेश्चन और नए कॉंसेप्ट हम अगली noses students तो हम आपको class kg से लेकि वो तो हम आपको prod करते हैं यह साथ जैसे कि डैली बिहार यूपी एंपी रजस्थान वोड वेडिक मारत से फिर स्वोकन इंग्विश्क कोष्ट बी आप हमारे यहां से free of cost में देख सकते हैं और crash course थो हम आपको revision के लिए प्रोवाइट करते ही हैं e-books याई notes का benefit लेना है तो link आपको बढ़िया से description box मिल जाएगी वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं कोर्स लेखने के लिए YouTube चैनल पर चले जाना पूरी playlist हर सब्जेक्ट हर क्लास की सारी चीज़े आपको मिल जाएगी या फिर हमारा application डाउनलोड को लो या फिर डिरेक्टली website पर जाकर भी आप हमारी वीडियो को हमारी classes को देख सकते हैं कोई दिकत परिशानी नहीं आएगी बस करना क्या है चैनल को फटा-फट से subscribe करें और यदि आप अधर social media platform यूज करते हैं जैसी कि YouTube, Facebook, Insta, Twitter, WhatsApp तो भाही यहाँ पर पी जाके मैं follow जरूर करें So, dear students, well in your next classmate, till that take care and keep learning.